Direct selling industry में हर व्यक्ति का एक सपना रहता है कि वो अपनी कंपनी की सबसे बड़ी पिन को कैसे प्राप्त करे। ये इंटरव्यू अगर आपने ध्यान से देखा तो आपका सपना पूरा हो सकता है। दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। Chat with Surendra Vats के नए एपिसोड में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज का दिन हमारे लिए बेहद खास है क्योंकि ये कितनी बड़ी पर्सनैलिटी हमारे बीच में आ रही हैं जिनको देश भर में करोड़ों लोग फॉलो करते हैं। जी हाँ, बहुत बड़ा नाम। आइए मिलकर स्वागत करते हैं। मुंबई से हमारे मेहमान हैं Rajesh Yadav जी। बहुत बहुत स्वागत है sir chat with Surendra Vats में।
नमस्कार सर, thank you sir, बहुत बहुत धन्यवाद सर। आपकी शो पे आने की लोगों को काफ़ी उत्सुकता रहती है, मुझे भी थी और आज ये सौभाग्य मिला। आप जो काम कर रहे हैं रियली वक्त काबिल तारीफ़ है। सारे नेटवर्कर को एक प्लेटफॉर्म पे लाना ये बहुत बड़ी बात है जो आपने कर दिखाया है।
सर
थैंक यू वेरी मच, बहुत बहुत धन्यवाद सर।
हमारी सबसे बड़ी उपलब्धि हम इसको मानते हैं राजेश सर, आप जैसा इतना बड़ा अचीवर एक फ़ोन कॉल पे बॉम्बे से दिल्ली आ जाता है।
बस सर यही तो है आपकी खासियत। <laughs> आप, आप जिसे बुलाए पूरा हिंदुस्तान आ जाए।
<laughs> Thank you so much sir आने के लिए।
मैं तो कहूँगा कंपनियों में अपलाइन होते हैं, आप पूरे इंडस्ट्री के अपलाइन है।
Thank you so much sir. यही आपकी विनम्रता, आपकी महानता मुझे अच्छे से याद है जब हमने बॉम्बे में एक बार एक मंच शेयर किया था, एक उसमें डिबेट में हम लोग हिस्सा रहे।
यस, राइट,
सो, आपसे मिलकर ऐसे लगता ही नहीं राजेश जी कि हमारी मुलाकात अभी नई नई सी है। <laughs> ऐसा लगता है मुझे पर्सनली कि जैसे बहुत दिनों से जानते हैं।
एक दूसरे नहीं, ये आपकी खासियत, आप लोगों को बहुत कम समय में अपना बना लेते हैं।
<laughs> Wonderful sir.
Thank you sir.
आपका हमने कमिंग सून का एक वीडियो डाला था तो उसमें बहुत सारे व्यूज़ आए, इतने सारे कॉम्प्लीमेंट्स थे, छाटना बड़ा मुश्किल हो गया।
यस,
कुछ छाटे हैं, पढ़ के सुनाता हूँ आपको। मिशन इम्पॉसिबल ने लिखा है, leaders leader of leaders, a great inspiration and it will be a great moment when two legend will have a live session, eagerly waiting for this moment. Rupendra ने लिखा है, डायरेक्ट सेलिंग के real hero Rajesh Yadav sir. Mithilesh Sahu ने लिखा है, डायरेक्ट सेलिंग की दुनिया में हजारों लोगों को बुलंदियों में पहुंचाने वाले सबसे सरल सहज लीडर को मेरा दिल से प्रणाम, आपका चेला मिथिलेश साहू।
राकेश मिश्रा दीपू ने लिखा है, आप अद्भुत हैं सर। सुनील सेगवाकर ने लिखा है, a true leader of direct selling industry, a humble, knowledgeable, visionary leader who connects with the masses as well as the respect from top leaders of the industry. और राजू ने लिखा है, आ रहे हैं किंग मेकर, direct selling के महादेव।
बहुत बहुत धन्यवाद इन सभी लोगों का। यही प्यार मोहब्बत है जो हमें केवल इसी इंडस्ट्री में मिल सकती है, नहीं तो जो लिखा है इतना मैं इसके काबिल नहीं हूँ, <laughs> लेकिन ये मोहब्बत है इनकी।
जी। नहीं नहीं, आपकी आपकी काबिलियत बहुत बड़ी है राजेश सर, और ख़ुद मेरी जिज्ञासा है आपकी ज़िंदगी का सफ़र जानने की।
सर direct selling मेरी ज़िंदगी का मैं कहूँगा, जैसे लोग कॉलेज करके निकलते जॉब के लिए या किसी की अपने लाइफ को करियर बनाने के लिए, तो मेरा सौभाग्य रहा कि मेरा पहला करियर direct selling से शुरुआत हुई और तभी मैं पोस्ट ग्रेजुएशन और एमबीए की तैयारी कर रहा था।
अच्छा।
ये बात है 97 की।
हम्म।
और मेरे एक दोस्त के माध्यम से, मेरे स्कूल फ्रेंड था, उसके माध्यम से मुझे एक मीटिंग में लेके गया, जैसे नॉर्मली हम ले जाते हैं।
राइट। हम्म।
वहाँ पे मैं कुछ एन आर आईज लोगों को देखा और वो एन आर आई कनाडा से आए थे, कुछ यूएस के थे, और वो वहाँ पे हमको बता रहे थे direct selling क्या है और कैसे करना है।
अच्छा। हम्म। ये मुंबई में थी मीटिंग?
ये मुंबई में मीटिंग थी और मैं उससे बहुत ही मोटिवेट हुआ, प्रभावित हुआ और फिर मैंने डिसीजन लिया ये काम करना चाहिए।
ओके। हम्म। कौन सा साल रहा होगा ये?
ये 97 की बात है।
97, ठीक है।
हाँ, और फिर मैं सच बताऊँ, मैं direct selling का इतना दीवाना बना कि मैंने अपना एमबीए नहीं किया, क्योंकि मुझे एडमिशन मिला था इंदौर में देवी अहिल्याबाई यूनिवर्सिटी और गवर्नमेंट कोटे में मिला, लेकिन मैंने नेटवर्क का बोलते जो एक लगन लगती है वो लग गई और फिर मैं मैंने मेरा एम कॉम कंप्लीट किया पोस्ट ग्रेजुएशन और फिर मैं इस नेटवर्क की दुनिया में आ गया और मैं भी पहली शुरुआत रही।
हम्म। अच्छा, अरे वाह। हम्म। हम्म हम्म। हम्म। राइट। हम्म।
लेकिन अनफॉर्चुनेटली कहूँ तो ढाई तीन साल काम करने के बाद मैं इस इंडस्ट्री से जितना मोटिवेट होके आया था उतना ही मैं दुखी भी हो गया।
हम्म। अच्छा, अनुभव अच्छा नहीं रहा?
अनुभव अच्छा, बिजनेस मैंने सीखा नो डाउट, मैं भी direct selling की जो बेस बोलूँ बुनियाद वहाँ से बनी, लेकिन इनकम सोर्स जो बोलते हैं जिसके वजह से हम आते हैं कि इतना पैसा आएगा इस तरह से होगा, वो नहीं मिला।
ओके। हम्म। ओके।
जो हम सोचे थे कि इस तरह से पैसा आएगा उस तरह से पैसे नहीं आए।
हम्म।
इवन तो मैं वहाँ पे भी Top achiver भी था, लेकिन जब मेरे जो सीनियर थे अपलाइन में कनाडा से आए थे और वो तीन साल यहीं पे थे और वापस गए न अपनी फैमिली छोड़ के, तब जब वो वो भी दुखी हो गए, मैनेजमेंट के जो भी कुछ इशू रहे होंगे, और उन्होंने जाते वक्त हम लोगों को बुलाया था, बोला देखो मैं तो जा रहा हूँ, अब आप आपका डिसीजन लीजिए।
हम्म। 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 अच्छा। हम्म। हम्म।
अच्छा। हम्म।
अब उनके जाने के बाद करीब छः महीने तक हम लोग ने कोशिश की, लेकिन हुआ नहीं। फिर हम लोगों ने भी डिसीजन लिया और हम लोग ने सामूहिक रूप से डिसीजन लिया, हमारे सारे टॉप लीडर्स, यार ये हो सकता है ये विदेश में होता होगा, ये इंडिया में शायद पता नहीं चलेगा कि नहीं चलेगा, क्योंकि पैसे नहीं आ रहे थे।
हम्म। हम्म। हम्म, यहाँ नहीं चलेगा। हम्म।
और पैसे नहीं आते तो सबसे दुखी आप अपने परिवार से होते हो कि फैमिली के लोग फिर हमें उदाहरण देते देखते उसका लड़का कहाँ पे गया, वो जॉब पे गया, आज वो गल्फ कंट्री में चले गया, अब तू पागल की तरह ये सब क्या कर रहा है, तेरा एमबीए भी नहीं किया, अब तेरा क्या होगा आगे।
हम्म। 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 हम्म, हम्म, हम्म।
और इतना दुखी हो गया कि मैंने भी सोचा अब जाना ये अपने लिए नहीं है। और मैंने 99 के आसपास इस बिजनेस को क्विट कर दिया।
क्विट कर दिया। ओके।
और लेकिन बिजनेस करने का एक वो मिला था कि लाइफ में बिजनेस करना है, जॉब नहीं करनी है।
Okay, right.
अब क्या बिजनेस करें, तो मुझे याद है मैं उस वक्त प्राइम मिनिस्टर रोजगार योजना से मैंने 1 लाख का लोन उठाया था और मैंने अपना पहला एक छोटा सा रेस्टोरेंट शुरू किया।
अच्छा। हम्म।
और रेस्टोरेंट कुछ दिन चलाया, नहीं चला, फिर मुझे वो भी बंद करना पड़ा।
हम्म। हम्म।
और फिर मैंने एक कम्युनिकेशन सेंटर शुरू किया, एस टी डी पीसो की दुकान शुरू की।
अच्छा। अरे क्या बात, ये सा, <laughs> सारे बड़े लीडर यही करते हैं।
<laughs> मैंने आपके एक इंटरव्यू में सुना था, आपने भी कुछ किया था। <laughs> और वहीं पे मैं रियल एस्टेट का एजेंट भी बन गया।
<laughs> अच्छा, ग्रेट। अच्छा।
तो फिर किसी को मुंबई में फ्लैट्स लेने हैं, दुकानें लेनी है, इस तरह के डीलिंग में भी था। लेकिन अनफॉर्चुनेटली आज तक मेरी एक भी डीलिंग हुई नहीं।
अच्छा।
और कुछ दिन वो भी चलाया, वहाँ से भी कुछ काम नहीं बना।
हम्म।
और उस वक्त कुछ मेरे मित्र थे जो नेटवर्क इंडस्ट्री से थे, तो कुछ ना तो कुछ कंपनियों में करते थे, मेरे पास आते थे, ये नहीं आ गई, वो नहीं आ गई।
हम्म, हम्म।
लेकिन मैं बोला भाई कान को हाथ लगाया, मुझे कुछ नहीं करना, ये वाले लाइन में जाना ही नहीं है।
हम्म।
और फिर कुछ इतने उत्साहित दोस्त थे, उन्होंने मुझे मोटिवेट किया, राजेश काम कर, हम लोग खुद की कंपनी बनाते हैं।
हम्म। अच्छा।
ये बात है करीब 2000 की, सन 2000 में।
हम्म। हम्म।
और हम लोग ने कोशिश की एक फाइनेंसर पकड़े, चलो भाई खुद की कंपनी 3-4 लोग मिलके चालू करते, लेकिन वो भी नहीं बनी क्योंकि फाइनेंसर भी पीछे हट गया, क्योंकि उसे भी direct selling क्या समझा नहीं, बोला क्या ये तुम मेंबर बना रहे हो, एक के नीचे एक एक, ऐसा थोड़ी काम होता है।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म। हम्म।
<laughs> वो भी हट गया। और फिर मेरा कोई काम नहीं चला। फिर वहाँ पे भी दुखी हुआ, होटल बंद हुआ, कम्युनिकेशन सेंटर बंद हुआ। फिर मेरे एक दोस्त के साथ मिलके उसकी दुकान थी, वहाँ पे मैंने पार्टनरशिप में गिफ्ट आर्टिकल के बिजनेस शुरू किए।
अच्छा।
थर्मोवेयर जो जिसमें खाने गर्म रखते हैं, बर्तन की एक एजेंसी भी ले ली।
हम्म, जी, जी, जी। हम्म।
इस तरह से कुछ साल वहाँ डेढ़ दो साल गए।
हम्म।
ऐसे करके मेरे 3-4 साल और बर्बाद हुए, लेकिन कोई बिजनेस चला नहीं मेरा।
हम्म।
इसी बीच में एल आई सी की एजेंसी भी ले ली। मेरा एक दोस्त आया, बोला एल आई सी कर ले तू, लेकिन <laughs> आज तक मैंने किसी की पॉलिसी नहीं निकाली, मैं भी पॉलिसी कोई और निकाला बाद में।
अच्छा। हम्म।
<laughs> यानी ऐसे ऐसे करके सब बिजनेस में फेल हुआ।
<laughs> अच्छा।
और फिर न चाहते हुए मैं जॉब करने लगा।
हम्म। अच्छा।
फिर मैं मजबूरी में मैं नौकरी करना शुरू किया।
हम्म।
और इत्तेफाक के बाद नौकरी भी मैंने network marketing में ही की,
अच्छा, network marketing कंपनी में की।
कंपनी में नौकरी की मैंने।
अच्छा, ओके।
और मेरा जॉब भी बहुत छोटा था, डेढ़ दो साल का ही जॉब था।
हम्म।
और जॉब करते वक्त मैं कुछ लोगों को देखा पैसे बना रहे थे, और मैं जो ग्रेट अपलाइन है उन्होंने मुझे बहुत समझाया, राजेश ये अच्छा बिजनेस है, कर ले, इसमें पैसे आते हैं।
हम्म। हम्म।
उनके चेक्स देखे, उनके कुछ लीडरों के चेक्स देखे, लेकिन वो मन में विश्वास नहीं हो रहा था कि वापस से करूँ।
हम्म।
मतलब यार हो सकता है इनका होगा या कुछ इनकी कंपनी से सेटिंग वोटिंग होगी, दिखाते होंगे। मैं बहुत ही नेगेटिव था, सच बताता।
हम्म।
आज लोग जो बोलते हैं ना, सब दुनिया भर के लोग सवाल पूछते, तो बोलता जितना दुनिया ने पूछा होगा उतना मैं अकेला पूछा हूँ।
हम्म। हम्म।
और मैं, मैं भी मैनेजमेंट को और लीडर को धन्यवाद दूंगा कि उन्होंने मुझे डेढ़ दो साल मेरे सवालों को झेला।
हम्म। हम्म, हम्म।
वो मुझसे दुखी नहीं हुए, लेकिन मैं उनको बार बार उल्टा मैंने कई बार उनको बोला सर ये आप कुछ दिन पैसे आएंगे बाद में नहीं आएंगे, कुछ दूसरा साइड बाय साइड करते रहो, ये कंपनी को कोई गारंटी नहीं होती है।
हम्म। अच्छा।
<laughs> मैं इतना उनको नेगेटिव करता था, लेकिन वो करते रहे और मैं उनको देखते रहा।
हम्म।
पैसे कुछ लोगों को मैंने अपने मुंबई के कुछ लोगों को इनकम लेते हुए देखा, मुझे लगा यार कुछ तो इनको पैसा आ रहा है, ये लगातार आ रहा है।
अच्छा। हम्म। लाइफस्टाइल वगैरह चेंज देखा उनका कुछ?
हाँ कुछ इनके, और मैं, मेरा सौभाग्य रहा कि इनकी मीटिंग ट्रेनिंग में मैं जाता था, लेकिन पीछे जाके बैठ जाता था, देखता था, मन ही मन हंसता था, ये सही है गलत है क्या कर रहे, क्योंकि एक बार मेरा अनुभव बहुत बुरा था।
अच्छा। हम्म।
बोलते हैं ना दूध का जला छाछ भी फूक के पीता है।
हम्म, यस।
और डेढ़ साल जॉब करने के बाद वन फाइन डे शायद उस ऊपर वाले की एक कृपा थी कि मुझे लगा यार एक कोशिश और करनी चाहिए, क्योंकि पैसे की बहुत सख्त ज़रूरत थी।
हम्म।
और इस बीच में मैं जाने अनजाने में एक लाइबिलिटी में आ गया था, यानी करीब मेरे ऊपर 24-25 लाख की लाइबिलिटी हो गई थी।
हम्म। अच्छा, हम्म। ओहो, हम्म।
लिया था मैंने कम ही, 7-8 लाख लिए थे, लेकिन इंटरेस्ट पे इंटरेस्ट जो बोलते बढ़ते बढ़ते कई गुना हो गए।
हम्म। हम्म। हम्म।
और मुझे ये नहीं समझ में आ रहा था क्या करना है।
हम्म। हम्म।
और मेरे लाइफ के मैंने 8 साल कभी वैसे ही गुजारे, एक रुपया भी मैंने कमाया ना, ना घर में एक रुपया दिया मैंने।
हम्म। हम्म।
और मेरे घर से भी मुझे एक ही था कि भाई जो लोगों का लिया वो ख़त्म कर दे, क्योंकि मिडिल क्लास हमारी सोच होती है भाई दरवाजे पे कोई मांगने ना आए अपने, भले दो रोटी कम खाओ लेकिन दूसरा कोई अपने पास आए नहीं।
हम्म, जी, जी, जी। यस, यस, वेरी ट्रू। हम्म। हम्म।
और मैं भी ये थे कि बहुत सारे लाइबिलिटी होने की वजह से लोग मुझे ढूंढना पूछना कहाँ है, लिया है, कब देगा। और मैं ये था मैं घर पे मिलता नहीं था, सुबह घर से निकल गया तो आने का कोई ठिकाना नहीं है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और इस तरह से मेरी लाइफ बड़ी मुश्किल वाली चल रही थी। तो मुझे लगा एक कोशिश तो करनी चाहिए।
हम्म। हम्म।
और फिर मैंने जॉब के साथ बिजनेस स्टार्ट किया और 3 महीने में फिर मैं फुल टाइम शुरू कर दिया बिजनेस।
अच्छा।
ये बात है 2004 की।
2004 में फुल टाइम आ गए फिर।
मैंने वापस भी स्टार्ट किया।
ठीक।
और लोग बोलते हैं इस बिजनेस में बड़े सपने चाहिए, ड्रीम चाहिए, ये चाहिए, वो चाहिए। सच बताओ मेरे कोई ड्रीम नहीं थे, ना कोई सपने थे।
हम्म। हम्म।
मैं एक ही सोच के आया था, ये 24-25 लाख किसी तरह मुझे मिल जाए
हम्म।
और मेरी ज़िंदगी को चलाने के लिए महीने, क्योंकि मिडिल क्लास के लोग दस बीस हज़ार भी आ गया तो ज़िंदगी बहुत बढ़िया हो जाएगी, ये सोच के मैंने शुरू किया था।
हम्म। हमारी कहानियाँ आपस में बहुत मिलती जुलती हैं एक्चुअली, हम सब लोग इसी बैकग्राउंड से आए हैं राजेश जी। जब मैंने डायरेक्ट सेलिंग शुरुआत किया, शुरुआत करने के बाद में मेरे ऊपर में दो लाख रुपए का कर्ज हो गया उसमें।
अच्छा, उस वक्त जब शुरू शुरू करने के बाद हुआ।
हाँ, शुरू करने के बाद में, क्योंकि मैं केबल टीवी का बिजनेस कर रहा था, उस पर ध्यान नहीं दिया उतना ज़्यादा, उसमें कंपटीशन भी स्टार्ट हो गया था, तो दो लाख रुपए का कर्ज हो गया।
ओ हाँ,
और प्राइवेट फाइनेंसर था, तो आपने तो ब्याज दिया होगा मोटा, तो आपको मालूम है कितना मोटा ब्याज देना होता है।
हम्म, <laughs>
तो मेरा भी एक ही मकसद था कि यार ये दो लाख रुपया उतर जाए बस, और कोई ड्रीम नहीं था।
कैसे तो निकल जाए। हाँ
और जब बताते हैं ना ये चाइनीज़ बम्बू की तरह काम करता है network marketing, तो जब जब वो काम करता है तो फिर सारी चीज़ें ठीक ठाक हो जाती हैं।
हाँ, समय लगता है लेकिन बड़ा काम करता है। और मुझे सुरेंद्र सर एक चीज़ लगता है, जितने भी मैं टॉप लीडरों को सुना हूँ या आपके चैनल पे भी सुना हूँ, उसमें अधिकांश मुझे ऐसे मिले जो कहीं ना कोई लाइबिलिटी में थे।
हम्म, वो एक्चुअली ना सर एक वो आ, आपके लिए एक वर्किंग फोर्स का काम करती है, वो एक कारण बन जाता है आपके लिए कि यार ये तो करना ही करना है।
वर्किंग फोर्स का काम कर, का करना ही है, यस,
जैसे जब बताते हैं कि सबसे ज़्यादा व्यक्ति तब भागता है जब कोई खूंखार कुत्ता उसके पीछे लग जाए ना।
<laughs> उसके पीछे लग जाए, यस यस, और कोई ऑप्शन नहीं होता है भागना है।
हाँ, भागना ही पड़ेगा आपको।
मैं ये सोचा अगर मैं जॉब ही करते रहा तो कितने साल लगेंगे मुझे ये कर्ज देने में।
हम्म, वेरी ट्रू, वेरी ट्रू.
अगर यहाँ से अगर मुझे चार छः साल मेहनत करके इतने पैसे आ जाते तो तो मेरी ज़िंदगी सबसे बेहतरीन हो जाएगी।
हम्म। और ये बहुत सारे you know viewers के लिए एक मैसेज भी है कि अगर आप फाइनेंशियल चैलेंजेस से गुजर रहे हैं और आप एक सही कंपनी में हैं और सही you know upline की डायरेक्शन में काम कर रहे हैं, तो देर सबेर आप उस लाइबिलिटी से ही बाहर आ जाएंगे और इतनी बड़ी पर्सनैलिटी बन जाएंगे Rajesh Yadav जी की तरह कि Chat with Surendra Vats में आपको बुलाया जाएगा।
जब जब
तो 2004 से फिर मुड़, पीछे मुड़ के नहीं देखा राजेश सर?
पीछे मुड़ के नहीं देखे सर, आ, एक ही मैनेजमेंट के साथ है।
18 साल से एक ही कंपनी में अंगद की तरह। अच्छा, ग्रेट।
हाँ।
बहुत इंटरेस्टिंग है सर आपका सफ़र। चूँकि आप Top achiver हैं अपनी कंपनी के, एक हिंदुस्तान की बहुत बड़ी कंपनी, हमारी मर्यादा है, हम नाम नहीं ले पाते हैं, लेकिन Top achiver बनना हर व्यक्ति का एक सपना रहता है कि जो कंपनी की सबसे बड़ी पिन है ना, वो मैं हासिल करूं।
हाँ।
क्या किया आपने?
सर Top achiver बनने का सपना नो डाउट सबका होता है, लेकिन जब मैं कहता हूँ जब आप शुरू में आते हो तो आपको तो पहली बात तो ये बिजनेस ही नहीं समझ में आता नॉर्मल एक नए आदमी को कि क्या रैंक होती है, क्या पोजीशन होती है, कैसे करना है।
हम्म। यस।
उसे ये समझता है यहाँ से पैसा मिलेगा। जैसे मैंने जब स्टार्ट किया था, मैं तो एक इनिंग खेल चुका था, सेकेंड इनिंग में मैं आया तो मैं Top achiver के हिसाब से नहीं आया।
हम्म।
जैसे मैंने कहा मेरा गोल बहुत क्लियर था, महीने की कुछ इनकम आ जाए जो घर में मैं दे पाऊँ।
हम्म।
घर के माँ बाप बोले भाई लड़का लाइन पे है, कर रहा है कुछ काम धंधा, और दूसरा ये लाइबिलिटी से बाहर आ जाओ।
हम्म। हम्म हम्म। राइट।
उस समय मेरे पास कोई अचीवमेंट्स ऐसे नहीं थे कि मुझे टॉप रैंक पे जाना है, ये जाना, बस काम करना है, इतना पता था।
हम्म।
और एक चीज़ मैं कहूँगा, मैं जो भी काम किया मैंने बड़ी शिद्दत और लगन से किया, भले मैं सब जगह फेल हुआ लेकिन मैं ईमानदारी से उस काम में किया।
हम्म।
जब यहाँ पे मैंने वापस 2004 में काम शुरू किया तो मैंने बहुत मेहनत की, बड़ी ईमानदारी से काम किया। यानी मेरा ये रूटीन होता था कि सुबह मैं 7-8 बजे घर से निकल गया तो रात को आने का फिर कोई समय नहीं है, फिर चाहे 12 बजे 1 बजे जितना भी देर हो काम करके ही आना है, और नहीं भी काम है तो भी घर नहीं आना है।
हम्म। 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 राइट।
एक तो दो वजह है, आप लोगों का लिए तो आ भी नहीं सकते हो, और दूसरी वजह फिर इस तरह से काम से बोलते हैं, काम से मोहब्बत होना।
<laughs>
मुझे मेरे काम से बेइंतहा मोहब्बत बोल सकते, मुझे मज़ा आता था लोगों से मिलना, लोगों से बातें करना, भले वो ना बोले, और मुझे पता ना ही ना बोले क्या, मैं खुद ही 1.5 साल 2 साल ना बोला हूँ, और क्या सवाल पूछेगा मैं पहले से जानता हूँ।
हम्म, राइट। हम्म। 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 <laughs>
तो काम करने में अगर आपको लगन है तो टॉप पोजीशन अपने आप आ जाएगी, बस लगन बहुत इंपॉर्टेंट है।
हम्म। तो तो आपने कब ये प्लान किया, दिमाग में आया कि यार अब तो ये लेवल समझ में आ गए, रैंक समझ में आ गए हैं, तो ये जो बड़े वाला लेवल है ना, ये अचीव करना है?
सर मैं 2004 में शुरू किया और विद इन 2 इयर्स मैं यहाँ पे Diamond बन गया।
हम्म। अच्छा, तो Diamond और भी लोग होंगे उसमें?
हाँ, उस वक्त थे, लेकिन मुंबई में नहीं थे, एक दो लोग ही थे।
अच्छा।
साउथ इंडिया में काफ़ी लोग थे, क्योंकि हमारी कंपनी साउथ इंडिया बेस्ड थी, तो वहाँ पे काफ़ी लोग थे।
हम्म। राइट। हम्म। तो आ, मैं और थोड़ा इसको और इसकी गहराई में जाना चाह रहा हूँ।
यस।
जब आपने डिसाइड किया कि भाई मैंने इस टॉप लेवल को प्राप्त करना है, तो उस समय आपका माइंडसेट क्या था, दिमाग में प्लानिंग क्या चल रही होगी, कुछ पर्टिकुलर कोई योजना बनाई?
हम्म, हम्म। नहीं, मेरी योजना एक ही थी उस वक्त कि मेरे टीम में ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को मैं लेके आ पाऊँ और उनको एक लेवल पे अचीव कराऊँ।
हम्म। राइट।
मुझे मेरा लेवल, मैंने कभी अपने लेवल के लिए काम नहीं किया।
हम्म।
मुझे याद है आज तक मेरे पूरे करियर में मैंने मेरा लेवल अचीव हुआ इसके लिए मैंने कोई फंक्शन नहीं रखा।
हम्म।
मेरे टीम में लोग अचीवमेंट किए उसमें फंक्शन रखा, तो उसके साथ तो मेरा ऑटोमेटिकली हो ही जाता था।
हम्म। <laughs> क्या बात।
भाई मैं अकेला फंक्शन का हीरो नहीं हूँ। आज मेरे टीम में इतने नए Diamond बने, इतने ये रैंकर्स बने, वो बने, उनका मान सम्मान।
हम्म, हम्म।
अगर आप अपने डाउनलाइन की अचीवमेंट्स के लिए काम करते हैं तो आपका अचीवमेंट्स तो ऑटोमेटिकली होना ही होना है।
हम्म। एक बहुत अच्छी कोटेशन है राजेश सर, आप जीवन में जो चाहते हैं वो पा सकते हैं अगर आप दूसरे लोगों की जो वो चाहते हैं उससे दिलाने में पर्याप्त सहायता करते हैं।
हम्म, हाँ, एकदम, क्या बात कही, बहुत सही बात कही सर आपने।
तो ये एक मतलब जो एक करक्स है ना, वो आपने पकड़ लिया कि भाई दूसरे लोगों के टारगेट अचीव करवाएं तो ऑटोमेटिकली आपके तो अचीव हो ही जाने हैं।
हाँ, ऑटोमेटिकली हो जाएंगे। और जब मैंने स्ट्रगल शुरू था मेरा, मैं कहता हूँ मैं बहुत अभाव में काम शुरू, मेरे पास टू व्हीलर भी नहीं हुआ करती थी उस वक्त।
हम्म।
ऐसा नहीं था कि मैं ले नहीं सकता था, मैं लेता नहीं था, क्योंकि आप जानते हो फिर कोई आया तो मेरी गाड़ी उठा के ले जाएगा <laughs> तो मैं मैंने पूरा अपना बिजनेस बिल्ड किया मुंबई की लोकल ट्रेन में।
हम्म।
वहाँ लोकल ट्रेन चलती है, लोकल ट्रेन, बीएसटी की बसेस, और मैं काफ़ी चार चार छः छः किलोमीटर में पैदल चला हूँ।
हम्म अरे वाह क्या बात है। हम्म
मुझे आज भी वो दिन याद है।
हम्म
कई बार रात को मुंबई के दादर स्टेशन, बोरीवली, ठाणे, कल्याण में मैं रात भर रुका हूँ, क्योंकि लोकल ट्रेन दो घंटे बाद, चार घंटे बाद आएगी।
हम्म
तो स्ट्रगल उस वक्त भी की है, ऐसे नहीं कि उस वक्त मेरे पास बहुत पैसे थे, लेकिन उस स्ट्रगल में भी आनंद आया, दुखी नहीं हुए कभी कि यार ये क्या काम कर रहे हैं, रात भर स्टेशन पे रुकना पड़ रहा है, ये दुख नहीं हुआ मुझे कभी, मुझे आनंद ही आया काम में।
हम्म हम्म यस यस वो बड़ी चीज़ है। हम्म। ये जो फीलिंग है ना सर एक्चुअली काम करते हुए आप क्या फील कर रहे हैं वो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है।
क्या फील करते हैं, यस, हाँ। लोग दुखी इसलिए हो जाते हैं उनको काम में मज़ा नहीं आ रहा है।
हम्म
मुझे मज़ा आता है, आज दो दो लोगों की ज्वाइनिंग मिली, बहुत आनंद आ, आज इतने प्रोडक्ट बिके, बहुत आनंद है।
हम्म यस यस आपने जो रहस्य था ना सर वो उद्घाटित कर दिया है। Top achiver बनने के लिए आपको काम से प्यार करना पड़ेगा, हर परिस्थिति में बिंदास रहना पड़ेगा।
बस अचीवमेंट अपने आप आ जाएगी। मैंने कही एक बड़े मुकेश अंबानी जी का एक कोट पढ़ा था, उन्होंने कहा था आप पैसे के पीछे मत भागो, आप काम के पीछे भागो, पैसा आपके पीछे आएगा।
हम्म अरे वाह क्या बात है, दैट्स ग्रेट.
<laughs>
व्यूअर्स के बहुत सारे क्वेश्चन हैं राजेश सर।
यस सर।
पहला क्वेश्चन जो है ना बहुत थोड़ा सेंसिटिव सा है और कहीं ना कहीं फैक्ट भी है। कोच मनोज वर्मा का प्रश्न है, सर अगर डाउनलाइन अपनी ही डाउनलाइन को अपलाइन के खिलाफ बेवजह से नेगेटिव करे तो टीम को कैसे संभाले?
यानी डाउनलाइन ही डाउनलाइन को नेगेटिव कर रहा है अपलाइन के खिलाफ।
हाँ हाँ।
मैं से कहूँगा सर ये एक ईगो की लड़ाई है बेसिकली।
हम्म
और होता ये है, मैंने देखा इस अपनी इंडस्ट्री में direct selling में कुछ अचीवमेंट, छोटे मोटे अचीवमेंट हो गए तो लोगों के एक अलग तरह का ईगो आ जाता है।
हम्म
फिर उसे लगता है कि अब सब कुछ मेरे हिसाब से चलना चाहिए, और फिर ये थोड़ी सी पॉलिटिक्स होने लगती है।
हम्म हम्म
फिर मैं हमेशा बोलता हूँ आपका फोकस शिफ्ट हो गया है, आप जिस गोल या उद्देश्य को लेके आए थे, आपका जो पर्पस था direct selling करने का, वो पीछे छूट गया और आपका ट्रैक बदल गया।
हम्म हम्म हम्म
अब ये ईगो की लड़ाई में उसके बारे में कुछ बुराई करेगा, उसके बारे में करेगा। इसमें सबसे बेहतरीन ये है जो टॉप के लीडर होते हैं, इनमें अंडरस्टैंडिंग बहुत ज़रूरी है।
हम्म हम्म
कुछ भी है, देखो पांचों उंगली एक समान नहीं होती है।
राइट।
आप जब फील्ड में काम करते हो कोई चीज़ें अच्छी नहीं लगती है, कुछ चीज़ें मन के हिसाब से नहीं होती है।
हम्म
तो टॉप लीडर का काम है आपस में बैठे, जो भी है ए वन टू वन उसे समझ के उसे दूर करे, नीचे ना लेके जाए।
हम्म हम्म
अगर नीचे लेके जा रहे, इसका मतलब ये हो रहा है कि आप अपनी बिल्डिंग की कब्र खुद ही खोद रहे हो। अभी नहीं समझ में आएगा, कुछ दिनों के बाद समझ में आएगा।
हम्म
तो ये लीडर्स का ये ईगो यहाँ पे आ जाता है।
हम्म तो अगर बीच में कोई बंदा फंसा हुआ है, जैसे मेरे नीचे डाउनलाइन है और वो डाउनलाइन मेरे ऊपर में भी अपलाइन है, उनके खिलाफ कुछ ना कुछ ऐसा कर रही है, तो मैं क्या करूं उसमें?
हाँ। हाँ। हम्म। तो आपका काम वही है, अगर आपके इमीडिएट जो लीडर है वो आपके अपलाइन के बारे में आपसे नेगेटिव चर्चा कर रहे हैं, तो इस समय में इतनी मैच्योरिटी मुझे भी आ जानी चाहिए, क्या सही है क्या गलत है।
हम्म यस राइट। नहीं नहीं, वो नीचे टीम में कर रहे हैं सर।
हाँ वही तो नीचे को जो नेगेटिव कर रहे हैं, तो इस बीच वाले के साथ मेरा काम है वन टू वन बात करूं मैं, भैया आपको मुझसे क्या शिकायत है, हाँ
हाँ। अच्छा, वन टू वन बात करके उसके उसके न, मुझे क्या शिकायत है, उसके क्या नुकसान हो सकते हैं, वो सारे के सारे बताएं।
क्या नुकसान हो सकते हैं समझाए। और एक चीज़ और मैंने देखा, कई बार ये इसलिए होता है जब आपका लीडर ऊपर आता है, मैं ये कहता अगर वो इंडिपेंडेंट बन चुका है तो आप उसकी टीम उसके हल पे छोड़ दीजिए, आप मत इंटरफेयर करिए।
हम्म हम्म हाँ, बहुत बार हम उसमें टांग अड़ाते रहते हैं कुछ ना कुछ।
हाँ, फिर हर चीज़ के लिए आपसे पूछना चाहिए नहीं होना चाहिए। और कई यही ईगो की लड़ाई है।
हम्म yes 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 very true very true.
जैसे मैं एक बोलता हूँ, जैसे एक माँ बाप होते हैं, जब बच्चा बड़ा हो गया, अब बच्चे की पढ़ाई लिखाई हो गई, शादी हो गया, तो क्या करते हैं माँ बाप, भाई तू तेरा संसार तू चला, और हर दिन उसके लाइफ में डे टू डे एक्टिविटीज में इंटरफेयर नहीं करते, भले मेरा ही बच्चा है लेकिन अब वो अपनी जिंदगी जी रहा है।
हम्म हाँ। <laughs> हम्म हम्म yes yes very true very true.
जैसे आपका लीडर बड़ा हो गया है तो आपको छोड़ने भी आना चाहिए, भाई तू अब अपना इंडिपेंडेंट कर, मैं भी क्या सलाह चाहिए बता, मैं बैठा हूँ तुझे मदद करने के लिए।
Hmm hmm यस मैं हम्म जर जर्नली लोग हैं ना सर, वो बिल्कुल एक प्रकार से वो लीडर बन जाते हैं, फील्ड वर्क करते नहीं हैं।
तो ये ईगो की लड़ाई नहीं होगी वहां पे।
अलग ग्रुप्स आप स्टार्ट कर लीजिए, एक नई लाइफ स्टार्ट कर लीजिए, आपको व्यवस्था मिल जाएगी।
हंड्रेड वहां आप अपना टैलेंट दिखाइए, <laughs> वहां दिखाइए,
हाँ, वहाँ दिखाइए आप, और वहाँ आप टैलेंट दिखाएंगे तो बाकी टीम आपकी ऑटोमेटिकली रिगार्ड रिस्पेक्ट करेगी कि यार ये तो अभी भी है ना जान है अपलाइन में।
हाँ रिगार्ड्स करेगी, यस यस, हाँ जान है इसके अंदर, देखो मेरे सिवा इसने इतनी इतनी बड़ी टीम तैयार कर ली है,
हाँ, और मेरा भी ये मानना है राजेश सर, मेरा अनुभव ये कहता है कि आपके पास में ना हमेशा चॉइस होनी चाहिए कि आपने किसके साथ काम करना है।
किसके साथ काम करना, यस
जब आपकी टीम के लोगों को लगता है ना कि यार मजबूरी है इनकी हमारे साथ में काम करना, तो फिर वो आपको भाव ही नहीं देते हैं।
हाँ हाँ, तो भावी नहीं देता, उसका फिर मिसयूज भी हो जाता है।
हम्म।
यस
आ, समय की लिमिटेशन है सर, अंतिम प्रश्न ले रहा हूँ।
यस सर।
डॉक्टर दीनदयाल चौरसिया का प्रश्न है, डायरेक्ट डायरेक्ट सेलिंग के सबसे बड़े Diamond बनने के लिए पर डे कितने प्लान दिखाने चाहिए, क्या काम करना चाहिए?
अगर आप पार्ट टाइम में काम कर रहे हैं, समझो अपने जॉब या किसी और बिजनेस के साथ कर रहे हैं, तो कम से कम दो से तीन प्लान आपके होने चाहिए।
हम्म राइट।
अगर आप फुल टाइमर हो तो मेरे को बोलो फुल टाइमर हो तो बारह से चौदह घंटे आपको फील्ड वर्क करने, उसमें छः सात प्लान या जितना ज़्यादा हो सके आपके होने चाहिए।
हम्म अच्छा। हम्म हम्म
कई बार क्या होता है, लोग फुल टाइमर तो बन जाते हैं लेकिन काम पार्ट टू पार्ट टाइम वाला करते और फिर वो रिजल्ट नहीं आता है।
हम्म हम्म यस यस यस.
जैसे मैंने कहा, मैं सुबह सात आठ बजे घर छोड़ दिया तो रात को आने का कोई टाइम फिक्स नहीं है।
हम्म
जब आप वो दर्द लोगे, पेन लोगे तो रिजल्ट अपने आप आएगा।
हम्म वेरी ट्रू. मैं पिछले दिनों एक व्यक्ति से मिला, केरला से, मेरी एक टीम में एक व्यक्ति ने काफ़ी जल्दी अचीवमेंट की, तो मेरा पर्सनल इंटरेस्ट हुआ, मैंने उनसे पूछा जाना, तो उन्होंने बहुत अच्छी बात कही सर।
ओके
उन्होंने बोला कि मैं डायरेक्ट सेलिंग में आने से पहले मैं गल्फ़ में जॉब करता था, और जब मैं direct selling में आया तो मैंने जो वाला जो मेरा रूटीन था वो मैंने टूटने नहीं दिया। जैसे सुबह मैं तैयार होकर जॉब के लिए निकलता था तो ऐसे उसी डिसिप्लिन के साथ मैं सुबह तैयार हुआ और मैं तैयार होकर फील्ड में निकल गया।
ओके, हाँ, वैसे ही। हाँ।
बस इतना किया, जॉब से घर वापस आने का एक लिमिटेड टाइम था तो वो ब्रेक कर दिया मैंने।
ओके।
अगर का, काम है तो मैं लेट से आऊँगा, लेकिन सुबह जाने का मेरा टाइम फिक्स रहा।
लेट आऊँगा, टाइम फिक्स कर दिया, हाँ।
और उन्होंने ये बोला कि मैंने पर्सनली अपनी टीम में देखा है कि बहुत सारे लोग हैं, कहते तो फुल टाइम है, लेकिन कोई डिसिप्लिन ही नहीं, टाइम पे उठेंगे नहीं, तैयार नहीं होंगे और कोई बुलाएगा तो जाएंगे, तो वो वाला एटीट्यूड होगा तो फिर बड़ा काम नहीं हो सकता।
हाँ, डिसिप्लिन नहीं होता है। नहीं होंगे। हाँ। फ़ोन का इंतज़ार करते, फ़ोन आएगा तो मैं निकलूँगा।
हाँ हाँ, और कुछ लोग कहते हैं टीम बुलाती ही नहीं सर, मैं कहाँ जाऊँ।
बुलाते होगा। और दूसरी एक चीज़ है, कई लोग यहाँ पे डेली काम नहीं करते।
हम्म
मैं कहता भाई रोज काम करिए, आप एक प्लान एक दिन दिखाओगे फिर आठ दिन भूल जाओगे, तब आठ दिन बाद याद आएगा मुझे, तो आप कभी भी बड़ा अचीवमेंट नहीं कर पाओगे।
यस यस हम्म मतलब जो हमारे बेसिक्स है ना सर, उन पे आई थिंक हर रोज़ ही काम होना चाहिए। हर रोज़ आपको कुछ लोगों को कांटेक्ट करना पड़ेगा ताकि कल अपॉइंटमेंट मिले।
हर रोज काम होना चाहिए, करना ही पड़ेगा। यस,
कल अपॉइंटमेंट मिली है तो आज उनको प्लान दिखाना है, कल जिनको प्लान दिखाया था तो आज फॉलोअप करना है, क्लोजिंग लेनी है।
प्लान दिखाना है, एग्जैक्ट फॉलोअप करना है, क्लोजिंग लेनी है उसकी, यस
तो वो हर रोज़ हमें ये काम करेंगे। तो जैसे आजकल हमें ना स्टूडियो बना रहे हैं नया, तो कंस्ट्रक्शन चल रहा है, तो वो मिस्त्री को ना चाल देनी पड़ती है आगे से आगे।
करेंगे। ओके, हाँ, क्या काम, तो वो सुबह आपको <laughs>
हाँ, वो पहले से प्लान करना पड़ता है। तो वैसे ही हमें चाल बना के रखनी पड़ेगी, तभी हम लोग कामयाब हो सकते हैं।
चल बना के रखेगी तो ही काम होगा। Exact,
That's great Rajesh ji, आपकी जो पर्सनैलिटी है, आपकी जो स्टोरी है, वो सभी व्यूअर्स को मोटिवेट करेगी और आपकी बातों से लग के उनको निश्चित रूप से ये लगेगा कि Top achiver बना जा सकता है।
sir, thank you sir, उम्मीद करते होगा।
आपके पास में बहुत ज्ञान का खजाना है राजेश सर।
<laughs>
आप जल्दी एक और इंटरव्यू शूट करेंगे, व्यूअर्स की बहुत बड़ी फहरिस्त है मेरे पास में, उसको कवर करेंगे।
जरूर
दिल की गहराई से बहुत बहुत धन्यवाद।
जरूर सर, जरूर, डेफिनेटली। थैंक यू सर, बहुत बहुत धन्यवाद आपका यहाँ इनवाइट करने के लिए और ये मंच देने के लिए। Thank you very much.
Thank you sir, thank you.
Okay, धन्यवाद।
So ये थे Rajesh Yadav जी, सरल सहज लेकिन हिंदुस्तान की बड़ी कंपनी के बहुत बड़े अचीवर। और आपको भी अगर बड़ा अचीवर बनना है तो सहजता सरलता अपने जीवन में लेके आइए, काम से प्यार कीजिए, जिस प्रकार राजेश जी ने अपने काम से प्यार किया। और अगर आपको इस प्रकार की एजुकेशन चाहिए और आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फिर एजुकेशन कहाँ से मिलेगी? अभी सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए ताकि नोटिफिकेशन आपके पास में आती रहे। अगले मंगलवार को रात्रि आठ बजे फिर एक बड़ी शख्सियत से मुलाकात होगी। अपना ख्याल रखिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।
अगर आपने अभी तक chat with Surender Vats channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें, जिससे आपको आने वाली सभी वीडियोस की अपडेट सबसे पहले मिले और हमारी किसी वीडियो को मिस ना करें। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और लाइक करके अपना प्यार जरूर दें।